इस वीडियो में आज हम देखेंगे पूर्ण संख्याओं के योग और गुणन के क्रम विनिमेय गुण के उदाहरण। राजेश एक टोकरी में तीन सेब रखता है और फिर उसमें दो संतरे रखता है। यदि राजेश टोकरी में पहले दो संतरे रखता है और फिर उसमें तीन सेब रखता है तो क्या इससे फलों की कुल संख्या अलग प्राप्त होगी? क्या यहाँ क्रम विनिमेय गुण का पता चलता है? स्थिति एक, टोकरी में पहले तीन सेब और फिर दो संतरे रखने पर फलों की कुल संख्या होगी सेब की संख्या धन संतरों की संख्या, यानी तीन धन दो बराबर पाँच। स्थिति दो, टोकरी में पहले दो संतरे और फिर उसमें तीन सेब रखने पर फलों की कुल संख्या होगी संतरों की संख्या धन सेब की संख्या, यानी दो धन तीन बराबर पाँच। दोनों स्थितियों में टोकरी में पाँच फल होंगे। इसका मतलब है कि तीन धन दो बराबर दो धन तीन या सेब की संख्या धन संतरों की संख्या बराबर संतरों की संख्या धन सेब की संख्या। इस उदाहरण से पूर्ण संख्याओं के योग का क्रम विनिमेय गुण पता चलता है। अगला उदाहरण, यहाँ दो अलमारियाँ हैं। पहली अलमारी में पाँच पंक्तियाँ हैं और हर एक पंक्ति में तीन कप व्यवस्थित किए जा सकते हैं। दूसरी अलमारी में सिर्फ़ तीन पंक्तियाँ हैं, लेकिन हर एक पंक्ति में पाँच कप व्यवस्थित किए जा सकते हैं। क्या आप बता पाएँगे किस अलमारी में हम सबसे ज़्यादा कप व्यवस्थित कर सकते हैं? पहली अलमारी में पाँच पंक्तियाँ हैं और हर एक पंक्ति में तीन कप व्यवस्थित किए जा सकते हैं, इसलिए आप कुल पाँच गुना तीन कप व्यवस्थित कर पाएँगे। अब दूसरी अलमारी के बारे में विचार करें। यहाँ व्यवस्था थोड़ी अलग है। इसमें तीन पंक्तियाँ हैं और हर एक पंक्ति में पाँच कप व्यवस्थित किए जा सकते हैं। इस तरह से कुल तीन गुना पाँच कप व्यवस्थित किए जा सकते हैं। चूँकि पूर्ण संख्या का गुणन क्रम विनिमेय है, इसलिए चाहे हम तीन गुना पाँच करें या पाँच गुना तीन, जवाब पंद्रह ही आएगा। यानी कि दोनों अलमारियों में पंद्रह ही कप व्यवस्थित किए जा सकते हैं। अगला उदाहरण, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। चूँकि पूर्ण संख्याओं का योग क्रम विनिमेय है, इसलिए रिक्त स्थान पर दो लिखा जाएगा। पूर्ण संख्याओं का गुणन भी क्रम विनिमेय है, इसलिए रिक्त स्थान पर सात लिखा जाएगा। इस वीडियो में हमने देखे पूर्ण संख्याओं के योग और गुणन के क्रम विनिमेय गुण के उदाहरण। अगले वीडियो में हम इनसे संबंधित मिथ्या धारणाओं को दूर करें।